एक कपल जिसको बहुत समय से जानता हूँ और इसकी बर्थ मेरी मदर ने की थी, और जब भी आता है ये और साक्षी, तो हमेशा मुझे महसूस होता था कि इनके किसी भी रूप में बेबी हो। साक्षी को एंडोमेट्रियोसिस था, एडेनोमायोसिस, ऐसी कौन सी बीमारी ऐसी जो प्रॉब्लम ना देती हो, परेशानी में रहती हो, लेकिन एक खूबसूरती हमेशा साक्षी की हमेशा मुस्कुराती हुई आती थी। तो इनका हमने पहला IVF cycle किया, नहीं प्रेग्नेंट हुई। एक अजीब सी बिलीव थी कि ये प्रेग्नेंट होंगे, इनके बेबी होगा। सेकंड किया, नहीं प्रेग्नेंट हुई। थर्ड किया, प्रेग्नेंट नहीं हुई, पर फाइनली इन्हें प्रेगनेंसी हुई। ये कुछ ऐसे कपल्स होते हैं जो बहुत जुझारू लगे रहते हैं, घबराते नहीं और भगवान पे विश्वास करते हैं। तो चलिए इनकी ज़रा सुनिए कहानी, इन्हीं की ज़बानी।
सर ने मुझे बोला था कि नहीं, अब पीछे नहीं हटना है आपको, अब करना ही है। तो वो एक माइंडसेट था मेरा कि नहीं, सर ने बोला है होगा। तो वो पॉजिटिव अप्रोच और गॉड पे मेरा बिलीव था कि अब भगवान आप ही करोगे जो भी करोगे। And then I finally had a baby and now I really feel कि हाँ, मतलब अगर कोई नहीं है तो भगवान है, भगवान करता है।
आ, सोच तो थी कि मैंने सोचा था कि बेबी तो होगा। थर्ड IVF जब फेल हुआ था तो मैंने ये बोला था अपनी वाइफ से कि होगा, लेकिन मैं बाबा का भगत हूँ बहुत बड़ा, तो मैं डेली सुबह मंदिर जाता हूँ, लेकिन शिव जी जी की बहुत बड़ी कृपा थी कि जो आज बेबी हो गया। गॉड को बिलीव करना बहुत अच्छी बात है, करवाने वाला ही वही सब है, हम लोग तो कोशिश ही कर सकते हैं, लेकिन आज की डेट में मेरा बेबी बहुत अच्छा है और नाउ मतलब बहुत अच्छे हुआ, और सर की है ही मतलब प्रैक्टिस बहुत बड़े।
अच्छा, ये बताओ अभिषेक, तुम भी यहीं पैदा हुए थे?
बिल्कुल एग्जैक्टली। मैंने साक्षी से पहले ही बोला था कि हम भी यहीं हुए और हमारे बच्चे भी यहीं होंगे। दोनों सर और मैम की नो डाउट बहुत अच्छी प्रैक्टिस है, ओवरऑल बहुत अच्छे, मतलब नेचर वाइज भी बहुत अच्छा है और केयरफुल भी, मतलब बहुत सर और मैम की नो डाउट।
मैंने इनसे पूछा कि जब इनकी बेबी नहीं होता तो इन्हें कैसा लगता था।
When I didn't had a baby and uh, my third IVF cycle failed, I really felt depressed, but ultimately I left everything on God.
ये एक एम्बेसडर ऑफ होप हैं, क्योंकि 3 साइकिल बाद इतनी परेशानियों के साथ में भी इनको बेबी हुआ। ये ऐसे लोग हैं जिनकी कहानी सुन के जिन लोगों के बेबी नहीं हुआ, फेलियर रहा IVF में, सक्सेसफुल नहीं हुआ, उन लोगों को ये समझ में आएगा कि अल्टीमेटली लगे रहोगे तो होगा। और ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। ज़रा सुनते हैं इनसे।
ब्लीड करना जब मैंने शुरू किया था तो उस टाइम मैं बहुत डर गई थी कि पता नहीं क्या होगा, भगवान ने दिया है, कैसे बचेगा। एंड then doctor Anshu ने मतलब मैं उनकी बहुत बहुत ज़्यादा इस चीज़ में तारीफ़ करूँगी कि उन्होंने बचाया है बस मेरे बेबी को, और उन्हीं की वजह से इतने अच्छे से और सक्सेसफुली सर की और मैम की वजह से मेरी डिलीवरी हो पाई है। मतलब इस चीज़ के लिए मैं बहुत थैंकफुल हूँ उन दोनों के लिए।
मैं doctor Sunil Jindal, reproductive medicine specialist, IVF specialist, andrology करता हूँ। ये फील्ड एक ऐसी है जिसमें बहुत खुशी लोगों को मिल पाई और उनकी एवज से मुझे मिल पाई। मैं चाहता हूँ आपके भी बेबी हो। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिए, देखिए अगली SUCCES STORY. और उसके अलावा मेरी बहुत लंबी प्लेलिस्ट है जिसमें मैंने बहुत सारी वीडियोस डाली हैं। आपकी वो अच्छी लगे तो एक एक करके अपनी प्रॉब्लम के हिसाब से देख लीजिए, कहीं ना कहीं हो सकता है आपका फ़ायदा हो जाए। बस इसीलिए बनाई है।